तो चलिए अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए अब बात कर लेते हैं धनु राशि की। यानी आज धनु राशि वाले शनि जयंती पर कैसे करें शनि की उपासना, क्या करें दान और क्या करने चाहिए इन्हें उपाय, आइए देखते हैं।
देखिए, अगर आपकी धनु राशि है तो निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि आज शनि जयंती पर शनिदेव को यदि प्रसन्न करना है तो चुनिए किसी ज़रूरतमंद को भोजन कराने के लिए और पूरे सम्मान के साथ भोजन कराइए और किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति की मदद भी करिए। शनि मंत्र का जप करिए और चमड़े का जूता किसी को दान कर सकते हैं तो करिए, लेकिन ज़रूरतमंद को। शनि कृपा पाने के लिए हनुमान जी की भी पूजा करनी चाहिए और हनुमान जी को बूंदी के लड्डुओं का प्रसाद और भोग लगाना चाहिए और हनुमान चालीसा का पाठ भी करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब जान लेते हैं मकर राशि के लिए भी, यानी आज मकर राशि वालों को शनि जयंती पर कैसे करनी है शनि की पूजा, क्या दान करना है, क्या उपाय करने हैं, देखिए।
मकर राशि के स्वामी शनिदेव हैं और मकर और कुंभ राशि के जातकों को तो शनिदेव की वैसे भी बहुत पूजा उपासना करनी चाहिए। आज शनि जयंती पर मकर राशि के जातकों को शमी या पीपल के पेड़ में जल जरूर चढ़ाना चाहिए। बाजरा या 7 तरह का अनाज पंछियों को डालना चाहिए। शनिदेव के चरणों में नीले रंग के फूल अर्पित करना चाहिए। अपने घर में शनिदेव का ध्यान करते हुए सरसों के तेल का चौमुखा दीपक जलाकर शनि कवच का पाठ करना चाहिए। जीवन की रक्षा के लिए शनि मृत्युंजय स्तोत्र का भी पाठ किया जा सकता है। जय मां विंध्यवासिनी।
और मकर राशि के बाद अब बात कुंभ राशि की। आज शनि जयंती पर कुंभ राशि वाले कैसे करेंगे शनि पूजा, क्या करेंगे दान और क्या उन्हें करने चाहिए उपाय, आइए देखते हैं।
इस समय तो कुंभ राशि में ही शनिदेव गोचर कर रहे हैं। कुंभ राशि के जातकों को तो शनिदेव को और अच्छे ढंग से प्रसन्न करना चाहिए। घर में सरसों के तेल का दिया जला के दशरथ कृत शनि स्तोत्र का 7 बार पाठ करना चाहिए। बरगद और पीपल के नीचे सरसों के तेल का दिया शाम को जलाना चाहिए। भूखे, जरूरतमंद, मजदूर, निरीह लोगों की मदद करना चाहिए, भोजन कराना चाहिए। काले या नीले रंग के कपड़े जरूर पहनना चाहिए। काले चने उबालकर काली गाय को खिलाना चाहिए। इन सब चीज़ों से पुण्य मिलेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात कर लेते हैं आज के लकी ईमेल कुंडली विजेता की। तो आज के हमारे कुंडली के विजेता हैं दिल्ली के रहने वाले विकास मिश्रा और इन्होंने हमें ईमेल के जरिए अपने भविष्य के बारे में जानना चाहा है। तो पंडित जी मैं इनकी डिटेल्स आपको बता देती हूँ। नाम है इनका विकास मिश्रा और जन्म की तिथि है 22 जुलाई 2001। जन्म का समय है पंडित जी रात के 3 बजे। जन्म का स्थान है दिल्ली। इनके दो सवाल हैं पंडित जी। पहला सवाल है कि ये किसी भी नौकरी में स्टेबल नहीं रह पाते हैं, बार बार इन्हें नौकरी बदलनी पड़ती है। अब ये पूछ रहे हैं कि इन्हें किस क्षेत्र में अपना करियर तलाशना चाहिए। और दूसरा सवाल है इनका कि दिल्ली में इनका मकान कब तक हो पाएगा और शादी कब होगी।
देखो, ऐसा है कि विकास का जन्म 22 जुलाई 2001 को 3 बजे भोर में दिल्ली में हुआ। विकास का जन्म वृषभ लग्न में और कर्क राशि में हुआ है। विकास की कुंडली का प्लस पॉइंट ये है कि शुक्र और शनि इनके कुंडली में लग्नेश और नवमेश होकर के राजयोग बना रहे हैं। लेकिन इनके कुंडली का माइनस पॉइंट ये है कि सूर्य और चंद्रमा दोनों तृतीय भाव में अधम योग बना रहे हैं। और प्लस पॉइंट ये है कि धनेश और आयेश दोनों एक साथ धन भाव में हैं, लेकिन निगेटिव ये है कि वहाँ राहु भी साथ में है। तो इसलिए अभी शुक्र की दशा चल रही है, जीवन में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी हुई है। बहुत शीघ्र ही आपको आजीविका में अस्थायित्व मिलने वाला है, आप बिल्कुल चिंता ना करें। लेकिन हर समय ध्यान रखें कि 100% एफर्ट करने पर 80% से ज़्यादा रिजल्ट कभी नहीं आएगा, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में अधम योग उपस्थित है। अधम योग से बचने के लिए आपको भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए और 24 मिनट रोज ओम नमः शिवाय का जप करना चाहिए। जहाँ तक घर के बारे में आपने प्रश्न किया है तो मैं बताना चाहूँगा कि अभी घर में काफ़ी विलंब की स्थिति बनी हुई है। ये विलंब कम से कम 4 से 5 वर्षों का भी हो सकता है। घर आपका जरूर होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन विलंब हो सकता है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए तो शनि जयंती के खास मौके पर शनिदेव की असीम कृपा पाने के लिए आपको शनिदेव को किन चीजों का भोग लगाना चाहिए, साथ ही मीन राशि वाले शनि के शुभ फल को पाने के लिए आज के इस शुभ मौके पर कैसे करें शनिदेव की पूजा, कैसे करें उन्हें प्रसन्न, ये सब आपको बताएंगे पंडित जी। लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद बने रहिएगा हमारे साथ और देखते रहिएगा Kaalchakra.
यूं ही नहीं मैं बन जाता हूं। कुदरत के कोने कोने से खूबियां खोज लाता हूं। गुणवत्ता की गहराइयों का गोताखोर हूं मैं। यूं ही नहीं मैं रजनीगंधा बन जाता हूं।
छत से बरसी भयंकर गर्मी, पानी में सूख गया।